अफिर्यूंचिया, असमार डिन अजसे अन्युदोरू गर्पाइज दिक असदर्पार आप सकती जी चुछ फैशलक करेंगे बरती उना हतने घुलिक प्रतिख report प्रदेश या टाउन से भी हो सकता है या फिर किसी व्यक्ति, व्यक्तियों के सम्मूह या संगठन को दिया जाता है इस GI TAG की मदद से क्रोशी प्राकृतिक या निर्मित वस्त्वों की अच्छी गुनवत्ता को सुनिश्चित किया जा सकता है निर्मित माल का उत्पादन या प्रसंसकरन या उस शेतर में तयार किया जाना चाहिए जो इसके लिए GI Registration जारी किया गया है आपको बता दे यह TAG World Trade Organization की तरफ से जारी किया जाता है यह GI TAG प्राप्त उत्पादों की नकल को रोगता है इसे लिए यह भारत में भागौलिक संकेतों को कानूनी संग्रक्षन प्रदान करता है यह TAG अच्छी गुनवत्ता वाले उत्पादों को दिया जाता है ताकि ग्रहकों की संतुष्टी बढ़े उत्पादों की अच्छी गुनवत्ता उत्पादकों के लिए अंतराश्य बाजार के द्वार खोलती है उत्पादकों के राजस्त में वृध्धी और उस शेत्र में रोजगार स्रिजन होता है इसके लिए भारत में एक सलसान है जो इसका नाम Department of Industrial Policy and Promotion के अधीन Controller General of Patent Design and Treatment ही भगौलिक सांकेत पंजीकरन की मांग को लेकर लोग जाते हैं जहां से GI Tag 10 साल के लिए दिया जाता है आपको बता दे GI Tag मिलने से कोई भी उत्पाद इंतराश्य बाजार में भी प्रश्रित हो जाता है आपकी जानकारी के लिए आपको ये भी बता दे कि भारत का पहला Tag डार्जिलिंग टी को दिया गया था हाली में चमपारन के मीट को भी इस Tag से सुसज़ुत करने की चर्चा शुरू हो गई है जिसके बाद आने वाले दनों में दुनिया में अलग पहचान इसे मिलने वाली है जिसके तहट बिहार की मधुबनी पेंटिक मखाना के तरच पर चमपारन के मीट को भी अलग पहचान मिलने वाली है जुसके तहट जल्द ही बिहार के चंपारन मीट की GI टागिंग करवाई जाएगी जुसके तहट बिहार पशु विश्विध्याले इसके प्रयास में चुट गया है खबरों की बाने तो पटना के कई रेस्टोरेंट मालिक, मीट, दुकानदार, छात्र और सिक्षकों को मांस को बहतर धंग से काटने स्वच्छता का ध्यान में रखते वे और मांस निकालने के लिए स्वस्थ पश्वों के चयन पर प्रकाश चाला गया है डीन डॉक्टर जुके प्रसाद और निदेश्यक अनुसंधान ने हाईजीन की जानकारी दी है इसको लेकर उठाने जल्द ही आवेदन भेजने की बात भी गई है आपको बता दे जी आई टाग मिल जाने के बाद अधिकरित उपियोग करता के अलावा कोई और छेत्र कोई अन्य व्यक्ति संगठन इसका उपियोग नहीं कर सकता है हारा कि आपको ये भी बता दे कि जो व्यक्ति या संगठन या छेत्र किसी उतपाद के जी आई टाग के लिए आवीदन करता है और टाग को प्राप्त भी करता है वही जी आई टाग का अधिकरित उपियोग करता कहा जाता है अब बात करते हैं जी आई टाग के बिहार में शिरुवात को लेकर कतर्नी चावल का टाग भवॉलिक संके तक रजिस्ट्री चन्ने द्वारा दिया गया था मार्च 28-2018 को कतर्नी चावल बिहार भारत का सबसे प्रच्रित आपचारिक और बहतरीन गुनवत्तावाला सुगंधिर चावल है कतामी शब्द का शाब्दिकर्थ है सिलाई के लिए अंत में एक हुक के साथ एक अविवस्था आवल लकडी या चम्रे में छेद बनाने का एक नुकीला ओजार है कतामी नाम धान के शीर्ष के आकार के कारण उत्पन हुआ है जो अब लोग के सिरे के समान है यह अपने सुगंधित स्वास, स्वादिष्ठा और चूरा वनाने के गुणों के लिए प्रसिद है क्रिशिव भाग द्वारा परिभाशित कतर्मी चावल के उत्पादन का भौगौलिक शेत्र मुंगेर बांका और दक्षिन भागलपुर के दक्षिन जलोड गंगा विमान से युक्त है अब हम बात करेंगे जरदालू आम की भागलपुर और आसपास के जिलो में उगाया जाने वाला एक आम का अलग प्रकार है यहां एक मलाईदार पीले रंग का फल है जिसमें असाधारन फल गुनबत्ता और एक मोहक सुगन्द होती है इसके बाद हम बात करेंगे मघी पान की बिहार राजु ने मघी पान के लिए एक और भौगॉलिक संकेत टाग अर्जित किया है जो की मार्च 28, 2018 को मघी पान बिहार मुल का एक प्रमुख खेती है जो विशेश रूप से चार जिलो और अंगाबाद गया नवादा और नालंदा के मघट शेत्र में उगाया जाता है इन शेत्रों में उगनेवाले मघी पान उतकृष्ट गुनबत्ता के हैं और यह सुपारी के बीच महगा है कृषी सामानों के अलावा बिहार राजु ने हस्त शिल्फ वस्तूओं के संबंध में भवालिक संकेत पंजीकरन भी अरजित किये हैं जुसमें बिहार का सिक्की ग्रास कारे मधुबनी पेंटिंग पीपली जो की बिहार का खवा पैच भी कहा जाता है बिहार के सुजनी कढ़ाई का काम भागल पुर सिल्क बिहार का काम खटवा बिहार का सिक्की ग्रास उत्पाद बिहार का शाही लीची जैसे नाम शामिल है हम उमीद करते हैं कि आने वाले समय में बिहार के और भी उत्पादों को GI टाग से सुसाज्वित किया जाएगा आपके नुसार बिहार के किस उत्पादों को GI टाग दिये जाने की जरूरत है अपने जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस अतना ही रहनेवाद